हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने channel learn Italian in Hindi पे। तो दोस्तों आज का जो Day22 है, जो हमने learn Italian in 30 days जो कोर्स स्टार्ट किया है उसका 22वां दिन है आज। और आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं कुछ कॉमन वर्ड्स है जो इटालियन लैंग्वेज में डेली यूज़ लिए जाते हैं, बोले जाते हैं। तो ये वीडियो इसी टॉपिक के ऊपर है। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप सबसे पहले स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि ऑफ कोर्स ऑब्वियसली, तो इसको इटालियन लैंग्वेज में बोलते हैं ओवियामेंते। ओवियामेंते का मतलब हो गया ऑफ कोर्स ऑब्वियसली, दोनों में आप इस वर्ड को यूज़ ले सकते हो ओवियामेंते। इसके बाद में है पुर्त्रोप्पो, ये हो गया अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से, तो इसको हम बोलेंगे पुर्त्रोप्पो, मतलब कि बदकिस्मती से, तो पुर्त्रोप्पो। एक और वर्ड है उस तरीके से भी हम बोल सकते हैं स्फोर्तुनातामेंते, मतलब अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से, तो इसको स्फोर्तुनातामेंते भी बोल सकते हो आप, पुर्त्रोप्पो भी बोल सकते हो। इसके बाद में है फोर्तुना, ये हो गया भाग्य, तकदीर, तो उसको बोलते हैं फोर्तुना। एक और है देस्तिनो, ये भी आप बोल सकते हो, तकदीर में यूज ले सकते हो, भाग्य में देस्तिनो। इसके बाद में है लेटरमेंते, तो इसको बोलते हैं लिटरली, तो इसको हम इटालियन लैंग्वेज में बोलेंगे लेटरलमेंते। इसके बाद में है कोरेतामेंते, ये हो गया करेक्टली, सही ढंग से। जैसे किसी को बोलना है कि सही ढंग से ढको, बंद करो, तो क्यूदी कोरेतामेंते पर फावोरे, कृपया करके सही से ढको, तो इस तरीके से इस वर्ड का यूज़ ले सकते हैं। इसके बाद में सिक्यूरो, ये हो गया शेफ और श्योर, दोनों में हम यूज़ ले सकते हैं। जैसे कि सही सिक्यूरो, क्या तुम सेफ हो, क्या तुम श्योर हो, दोनों में यह वर्ड यूज़ ले सकते हैं सिक्यूरो। सिक्यूरामेंते हो गया श्योरली, निश्चित रूप से, तो इसको हम बोलेंगे सिक्यूरामेंते। इसके बाद में है लेजरमेंते, ये हो गया स्लाइटली, थोड़ा, तो उसको बोलते हैं लेजरमेंते। वैसे उम्पो भी बोल सकते हो आप, अबिट थोड़ा, उम्पो, लेजरमेंते या पोको पोको भी बोल सकते हो, थोड़ा थोड़ा, तो तीनों है, कोई सा भी आप यूज़ ले सकते हो। इसके बाद में है फास्तीदियो, ये हो गया बाधा डालना, रुकावट डालना, तो उसके लिए हम बोलते हैं फास्तीदियो, इटालियन लैंग्वेज में बोलेंगे फास्तीदियो। इनवेचे, ये हो गया बजाय, जगह, जैसे कि इसकी जगह, तो इनवेचे, इनवेचे हो गया इसकी जगह, बजाय, तो उसके लिए इनवेचे का इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद में इंटेर्नो, ये हो गया इंटरनल, आंतरिक। एस्टेर्नो, ये हो गया एक्सटर्नल, बाहरी, कोई भी चीज़ है जैसे इन, इसके अंदर इसके बाहर, तो इंटेर्नो एस्टेर्नो आप बोल सकते हो। इसके बाद में जैसे कि देंत्रो फुओरी, वो भी यूज़ ले सकते हो, देंत्रो मतलब अंदर, फुओरी मतलब बाहर, तो ये भी यूज़ ले सकते हो। इसके बाद में एक है इंतेरो, ये हो गया एंटायर, पूरा, इंतेरो।
पूरा, और आधा होता है हाफ, उसको बोलते हैं मेता, मेता मेता मतलब आधा आधा, तो इस तरीके से बोल सकते हो। सेंसा हो गया विदाउट, बिना किसी चीज़ के, तो सेंसा कोई भी चीज़ है, जैसे आपको बोलना है कोई रेस्टोरेंट में जाते हो, सेंसा पिस्ताक्यो, सेंसा क्रेमा, सेंसा ग्लूटिने, तो इस तरीके से आप इस वर्ड का यूज़ ले सकते हो। सेंसा हो गया विदाउट, बिना। इसके बाद में है उगवाले, ये हो गया सेम, एक जैसा, तो उसको बोलेंगे उगवाले। एक होता है स्तेसो, ये भी आप बोल सकते हो सेम, स्तेसो, उगवाले भी बोल सकते हो, स्तेसो भी बोल सकते हो। इसके बाद में दिवेरसी, ये हो गया डिफरेंट, अलग। अगर सिंगुलर है तो दिवेरसो, प्लूरल है एक से अधिक तो दिवेरसी। दिवेरसो हो गया सिंगल में, और प्लूरल है बहुवचन है तो दिवेरसी, डिफरेंट। तो इस तरीके से इस वर्ड का यूज ले सकते हैं। इसके बाद में सोलितो, ये हो गया यूजुअल, साधारण, तो उसको हम बोलेंगे सोलितो। इसके बाद में है स्कीफो, ये हो गया डिसगस्ट, स्कीफो जैसे कोई भी चीज़ है के स्कीफो, कितना गंदा है, कितना डिस्गस्टिंग है, तो इस तरीके से बोल सकते हैं। वैसे एक और है डिस्गस्टिंग बोलने के लिए डिसगुस्तोजो, मेल है तो, और फीमेल है तो डिसगुस्तोजा, डिस्गस्टिंग, तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं। स्कीफो भी बोल सकते हो आप, डिसगुस्तोजो भी बोल सकते हो। इसके बाद में है इनसीएमे, ये हो गया टुगेदर, साथ में, तो इसको हम बोलेंगे इनसीएमे। जैसे कि हम साथ में रहते हैं तो अबित्यामो इनसीएमे, मतलब हम साथ में रहते हैं। इस तरीके से हम इस वर्ड का यूज़ ले सकते हैं। लूनिको, ये हो गया द ओनली वन, एकमात्र, तो उसके लिए लूनिको। चेलूनी का प्रॉब्लम, एकमात्र प्रॉब्लम है, तो इस तरीके से हम इस वर्ड का यूज़ ले सकते हैं। इसके बाद में स्केर्सो, ये हो गया जोक, मजाक, तो उसके लिए स्केर्सो बोल सकते हैं हम। जैसे ये एक मजाक है, एवन स्केर्सो, ये एक मजाक है, तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं। तो दोस्तों ये है आज का अपना कन्वर्सेशन के ऊपर वीडियो, कुछ जो न्यू वर्ड्स है जो आज हमने इस वीडियो में सीखे हैं, जो अपने डेली इटालियन बोलने सीखने में काम आएंगे। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आया है। पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए कमेंट करके ज़रूर बताएं, और कल मिलेंगे तेईसवें पार्ट में। तब तक के लिए धन्यवाद।